नमस्ते दोस्तों, Navjeevan TYRES में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी अपना खूब सारा ख्याल रखते होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम देखते हैं कि जो बड़ा ट्यूब में पंचर होता है, जो बड़ा बर्स्ट होता है, उसे कैसे ठीक किया जाता है। पहले तो हम ग्राइंडिंग स्टोन की मदद से पूरा जो एरिया है, सरफेस एरिया ट्यूब का, उसे अच्छे से बफ कर लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पे अच्छे से बफ करना बहुत ज़रूरी है, वरना जो हम सॉल्यूशन और बॉन्डिंग हम लगाएंगे वो अच्छे से चिपकेगा नहीं और लीक रह जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने अच्छी तरह से उसे बफ कर लिया है। लेकिन एक बात आपको ध्यान रखना है, जो कट होता है उसका जो दो सिरे होते हैं, ऊपर का और नीचे का, उसे थोड़ा सा आड़ा कट करना चाहिए ताकि वो स्प्लिट ना हो। मैं अच्छे से बता नहीं पा रहा हूँ आपको, लेकिन आप ये वीडियो देखकर समझ सकते हैं कि मैं इसे किस तरह से कट कर रहा हूँ, ताकि जब हम इसमें हवा भरते हैं तो ये और स्प्लिट ना हो। इसके लिए हमें इसे एक आड़ा कट लगाना है, थोड़ा सा राउंड शेप में। इसी प्रकार हम दूसरे साइड को भी कर लेते हैं। आप देख सकते हैं हमने दोनों सिरे को कितनी अच्छी तरह से आड़ा कट कर लिया है। अब जितना हो सके उतने अंदर के हिस्से को भी हल्का हल्का बफ कर ले।
अब जो है हम एक ट्यूब का टुकड़ा लेते हैं और उसे भी बफ कर लेते हैं। इस ट्यूब के टुकड़े को हम अंदर से ज्वाइन कर लेंगे, आगे आपको वीडियो में वो पता चल जाएगा। इस टुकड़े को अच्छे से बफ करना ज़रूरी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी शानदार तरीके से हमने उसे बफ कर लिया है। अब दोस्तों जितना चाहिए उतना हिस्सा हम लोग काट लेते हैं। इस टुकड़े को हम ट्यूब के अंदर से लगाएंगे। यहाँ पे पहले तो हम सोल्यूशन लगा लेते हैं उस ट्यूब के टुकड़े को। सोल्यूशन अच्छे से लगाना ज़रूरी है, इसलिए सोल्यूशन जब भी लगाते हो तो कोई कंजूसी ना दिखाए। आप देख सकते हैं यहाँ पे सोल्यूशन सूख चुका है। अब एक बॉन्डिंग गम का जो स्ट्रिप होता है उसे हम डबल करके लगा लेंगे बिल्कुल सेंटर में, जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं। और एक स्टिचर की मदद से अच्छे से उसे स्टिच कर लेते हैं।
दोस्तों, अब जो वो ट्यूब का पीस था, टुकड़ा था, उसे हम इस ट्यूब के अंदर डाल देंगे। बिल्कुल सेंटर करके लगाएंगे, जिससे कि वो बॉन्डिंग गम का हिस्सा जो है वो बिल्कुल कट के यहाँ पे सीधे आ जाए। दोस्तों, यहाँ पे बराबर सेंटर करके लगाना बहुत ज़रूरी है। हाथ से हमें महसूस करना पड़ता है किस जगह पे ट्यूब का टुकड़ा आ गया है, वो देखकर हमें अंदर रखना है। और फिर धीरे से वो जो प्लास्टिक लगाया हुआ है बॉन्डिंग गम के ऊपर, उसे निकाल के लेना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं ट्यूब का जो पीस के ऊपर जो बॉन्डिंग गम लगाया हुआ था उसे मैं निकाल रहा हूँ। दोस्तों, इस वक्त ख्याल रखना है कि ट्यूब को उसके ऊपर चिपकाना नहीं है, क्योंकि हमें अभी अंदर से सॉल्यूशन लगाना बाकी है। अब हम उस बॉन्डिंग गम के ऊपर सॉल्यूशन लगा देते हैं, वो पूरा ट्यूब के ऊपर। और फिर जो ट्यूब है फटा हुआ, उसको अंदर की बाजू से सॉल्यूशन से अच्छे से लगा लेंगे। और कुछ देर सूखने के लिए रख देंगे। अब जो ऊपर का हिस्सा है उसे भी अच्छे से सॉल्यूशन लगा के छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं मैं अंदर का हिस्से को वापस उठा रहा हूँ ऊपर, ताकि वो चिपके ना, थोड़ा सा सूख जाए अच्छे से। दोस्तों, यहाँ पे अच्छे से सॉल्यूशन सूख चुका है, उसका क्यूरिंग टाइम कंप्लीट हो चुका है। अब स्टिचर की मदद से अच्छे से उसे चिपका देते हैं।
अब यहाँ पे हम ऊपर से जो कट लगा हुआ था उतने हिस्से के लिए एक बॉन्डिंग गम का स्ट्रिप लगा देंगे। दोस्तों, यहाँ पे जो बॉन्डिंग गम है उसे मैंने डबल किया हुआ है, ये सिंगल स्ट्रिप नहीं है। बराबर कट के ऊपर लगा लेना है और फिर स्टिचर की मदद से अच्छे से स्टिच कर लेना है। यहाँ पे और एक स्ट्रिप इसके ऊपर से लगा रहा हूँ। अब देख सकते हैं अभी हमारा स्टिचिंग पूरा हो चुका है। अब हम इसे पंचर मशीन के ऊपर रखेंगे। अच्छे से उसे टाइट कर लेते हैं ताकि जो प्रेसिंग है वो अच्छे से हो जाए। यहाँ पे हमने मशीन को चालू कर दिया है। अब जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसे बंद करेंगे और ठंडा होने के बाद खोल देंगे। यहाँ पे हमारा जो पंचर है वो रेडी हो चुका है। अब हम इसे खोलेंगे। अब आप देख सकते हैं कितनी शानदार तरीके से पंचर रेडी हो चुका है। आइए अब इसमें हवा भर के हम लोग चेक भी कर लेते हैं पंचर सही तरीके से हो चुका है या नहीं। दोस्तों, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
आप देख सकते हैं इसमें हवा भर चुका है और पंचर भी एकदम शानदार हो चुका है। Thank you for watching this video.